काफ़ी लोगों ने मेरे से ये पूछा है कि क्या diabetes के मरीज़ pineapple खा सकते हैं, pineapple यानी कि अनानास। तो आज के वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि क्या diabetes के मरीज़ अनानास खा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अनुपम घोष है, मैं एक diabetes coach हूं और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। तो बहुत सारे लोगों को ये डाउट रहता है कि अनानास खाए या ना खाए, तो आज का वीडियो में सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले आप जान लीजिए कि अनानास का ग्लाइसेमिक इंडेक्स काफ़ी वेरी कर सकता है, 50 से लेके 75 तक हो सकता है, लेकिन ऑन एन एवरेज इसकी ग्लाइसेमिक इंडेक्स मीडियम रेंज में आता है, यानी कि 65 66 के आसपास आता है। तो इसका 65 ग्लाइसेमिक इंडेक्स मान के चलते हैं, जो कि मीडियम रेंज में 55 के ऊपर है तो मीडियम रेंज में, और 70 के नीचे है, आ, मतलब 55 से लेके 70 के बीच में, तो वो मीडियम रेंज में आता है। तो इसका 65 ग्लाइसेमिक इंडेक्स है जो कि मीडियम रेंज में है। और 100 ग्राम की मैं बात करूं तो 100 ग्राम अनानास में आपको 12 ग्राम के आसपास आपको कार्बोहाइड्रेट मिल जाएगा। लेकिन सबसे खास बात क्या है कि इसमें आपको फ्रुक्टोज से ज़्यादा सुक्रोज मिलेगा। अगर 12 ग्राम 100 ग्राम में कार्बोहाइड्रेट है तो 6 या 7 ग्राम तो सुक्रोज मिलेगा, 2 या 3 ग्राम के आसपास आपको फ्रुक्टोज मिलेगा और 1-2 ग्राम के आसपास आपको ग्लूकोज भी मिल जाता है। तो सबसे ज़्यादा इसमें सुक्रोज होता है, सुक्रोज की मात्रा सबसे ज़्यादा होता है, 7 ग्राम के आसपास है। ग्लूकोज भी इसमें मिलता है, यानी कि आप समझ लीजिए 9 ग्राम के आसपास सुक्रोज और ग्लूकोज मिला के 9 ग्राम है, 2 ग्राम के आसपास या 3 ग्राम के आसपास इसमें फ्रुक्टोज मिलेगा। तो आपको 100 ग्राम में जो 12 ग्राम के आसपास कार्बोहाइड्रेट मिल रहा है, इसमें सुक्रोज और ग्लूकोज ज़्यादा होता है, जिससे कि आपकी शुगर लेवल बढ़ सकती है। तो इसीलिए अनानास को बहुत सावधानी से खाना है, कैसे खाना है, कितना खाना है, वीडियो के अंत में बताऊंगा। मैं पीपी ब्लड शुगर लेने के बाद, उसके बाद बताऊंगा। बहुत सारे लोग मेरी फास्टिंग शुगर और पीपी ब्लड शुगर देखते हैं, इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। बीच में जो मैं आप लोग को इन्फॉर्मेशन देता हूँ वो आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। मेरी रीडिंग से आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। और आज अनानास के बारे में एक बहुत ही खास जानकारी दूंगा और वो दूंगा मैं वीडियो के एकदम लास्ट में। मेरी पीपी ब्लड शुगर लेवल जब मैं ले लूँगा उसके बाद आपको दूंगा। अभी मैं अपनी एक ब्लड शुगर लेवल चेक करने जा रहा हूँ। अभी 8:42 हुआ है और ये मेरा आज का फास्टिंग ब्लड शुगर होगा। अभी तक मैंने कुछ भी नहीं खाया है। तो ये ग्लूकोमीटर रेडी है।
प्रिक कर लिया, खून भी आ गया है। ओहो, ये हुआ ही नहीं है, ये स्ट्रिप ख़राब हो गया भाई साहब, तो एक दूसरा स्ट्रिप लगाना पड़ेगा। कई बार हो जाता है, ठीक है, कई बार ऐसे हो जाता है। आपके साथ होता है कि नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताना कि स्ट्रिप ख़राब हो जाता है। ये फिर से रेडी कर लिया है, एक प्रिक और करना पड़ेगा। और ये इस बार ठीक है, ये काउंटडाउन शुरू। तो ये है मेरा फास्टिंग ब्लड शुगर, ठीक है, 145। काफ़ी लोग पूछते हैं कि फास्टिंग ब्लड शुगर क्यों ज़्यादा आता है। काफ़ी लोगों का फास्टिंग ज़्यादा आता है डॉन फिनोमेना की वजह से, और भी बहुत सारे कारण होते हैं। मैं बार-बार आप लोग को बोल चुका हूँ, अभी भी फिर भी इस वीडियो में नीचे आएगा कि सर आपकी फास्टिंग बहुत ज़्यादा है। 145 टाइम इन रेंज में है। किसी का फास्टिंग ज़्यादा होता है तो इसका मतलब ये नहीं कि diabetes हुई है, मुझे diabetes नहीं है, ये मेरा फास्टिंग ब्लड शुगर हमेशा ज़्यादा ही आता है। तो इसको मैं अभी साइड करता हूँ और मैं खाऊंगा अभी 250 ग्राम। ये 250 ग्राम मैंने अनानास लिया है, तो 100 ग्राम में 12 ग्राम के आसपास आपको कार्बोहाइड्रेट मिलेगा। तो 250 ग्राम मैंने अनानास मेजर करके लिया है और 250 ग्राम अनानास में मेरे को तकरीबन 30 ग्राम के आसपास कार्बोहाइड्रेट मिलेगा। हालांकि मैं किसी को ऐसे खाने की रिकमेंड नहीं करता हूँ, बाद में बताऊंगा मेरी sugar level, PP sugar level लेने के बाद कि आपको कैसे खाना है। अगर आपको diabetes है, आपको diaafit डाइट को फॉलो करके खाना है। diaafit डाइट क्या है? ये एक सिस्टम है, एक प्रोसेस है, कैलकुलेशन है, जिसमें आपको सबसे पहले total daily energy expenditure calculate करना है। उसके बाद उसका 26% या उसका नीचे आपको कार्बोहाइड्रेट से लेना है। 1.5 से लेकर 2 ग्राम पर केजी बॉडी वेट आपको प्रोटीन से लेना है और जो रिमेनिंग कैलोरीज है वो आपको हेल्दी फैट से लेना है। इसमें 30 ग्राम कार्बोहाइड्रेट मिलेगा, प्रोटीन और फैट की कमी है इसमें, फाइबर थोड़ा बहुत मिल जाएगा, लेकिन आपको इस तरह से नहीं खाना है। मैं सिर्फ एक्सपेरिमेंट के लिए इस तरह से खा रहा हूँ, लेकिन मैं कंपेंसेट कर लूँगा अपना सेकेंड मील, थर्ड मील और फोर्थ मील अगर लूँगा तो उससे कंपेंसेट कर लूँगा, उसमें मैं प्रोटीन और फैट ज़्यादा रखूँगा। लेकिन सिर्फ ये एक्सपेरिमेंट करने के लिए ऐसे खा रहा हूँ। अगर एक्सपेरिमेंट नहीं करना होता तो इसके साथ मैं प्रोटीन और फैट लेके खाता। तो ये 250 ग्राम अनानास है, बस देखना चाहता हूँ कि इसको खाने के बाद मेरी शुगर लेवल बढ़ती है या घटती है। तो इसको मैं फ़िलहाल खाता हूँ और इसको फास्ट फॉरवर्ड करके दिखा देता हूँ ताकि आपकी टाइम सेव हो सके।
तो दोस्तों मैंने 250 ग्राम अनानास खा लिया है। आप टाइम देख सकते हैं आठ बज के पचास मिनट हो गया है। तो मैं आप लोग से मिलूँगा दस बज के पचास मिनट पे और मैं देखूंगा कि मेरा शुगर लेवल बढ़ता है या घटता है। मेरा आज का फास्टिंग 145 था और मुझे यकीन है कि मैं दो घंटे बाद जब शुगर लेवल चेक करूंगा तो मेरा शुगर लेवल 145 से कम ही आएगा। और कारण भी बताऊंगा कि क्यों कम आया है और क्यों मेरा फास्टिंग ज़्यादा आता है और फिर इतना कार्ब खाने के बाद भी शुगर कम क्यों हो जाता है, तो इसके बारे में भी पूरा डिटेल आप लोग को बताऊंगा दो घंटे बाद।
Two hours later.
तो दोस्तों एग्जैक्टली दो घंटा हो चुका है मुझे 250 ग्राम अनानास खाए हुए। आप टाइम देख सकते हैं दस बज के पचास मिनट हो गया है, एग्जैक्टली दो घंटा हो गया है। और अभी मैं अपना PP blood sugar level check करूंगा। ये मेरा पीपी ब्लड शुगर होगा। आइए देखते हैं मेरा पीपी ब्लड शुगर कितना आता है 250 ग्राम अनानास खाने के बाद। और ये ग्लूकोमीटर हमारा रेडी है, प्रिक कर लिया, खून आ गया और ये काउंटडाउन शुरू। तो आप देखिए कितना आया है, 127। आप देख सकते हैं 127 है, मेरा फास्टिंग से भी कम हो गया है 250 ग्राम अनानास खाने के बाद। तो ऐसा क्यों हुआ? फास्टिंग ज़्यादा था और अनानास खाने के बाद, जबकि सिर्फ और सिर्फ कार्बोहाइड्रेट था, उसके बावजूद भी मेरी शुगर जो है, पीपी शुगर जो है, काफ़ी कम हो गया है। 140 के नीचे आ गया, 127 है। आप देखिए, ये देखिए। तो इसके बहुत सारे कारण हैं। सबसे पहला कारण है कि मैंने सुबह उठ के थोड़ा बहुत एक्सरसाइज किया था, आज मैंने गोल्फ खेला था। तो जब भी आप एक्सरसाइज करते हैं, कुछ भी एक्सरसाइज करते हैं, कई बार शुगर आपकी बढ़ जाती है। तो आज मेरा जो शुगर बढ़ा था वो एक्सरसाइज की वजह से बढ़ा है। नीचे कमेंट में ज़रूर बताना कि क्या आपकी शुगर लेवल एक्सरसाइज के बाद बढ़ता है कि नहीं बढ़ता। एक आम आदमी का भी एक्सरसाइज करेंगे तो शुगर बढ़ा हुआ आता है कई बार, क्योंकि बॉडी को एनर्जी चाहिए तो आपके लीवर रिलीज करता है। तो एक तो डॉन फिनोमिना हो गया। दूसरा चीज़, जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो और लीवर, अ, रिलीज करता है, अ, शुगर, तो उसकी वजह से भी थोड़ा बहुत ज़्यादा आ गया। लेकिन जैसे जैसे आपकी दिन, अ, बीतता जाता है, उसके बाद कुछ खाना खाते हैं तो बॉडी एब्जॉर्ब करने लगता है। और उसके बाद अगर आप देखिए, ये मेरा शुगर लेवल आया है, लेकिन अगर आप सिर्फ अनानास खाएंगे तो आपकी शुगर लेवल बढ़ेगा, क्योंकि इसमें सुक्रोज होता है, ग्लूकोज होता है और फ्रुक्टोज कम होता है, तो आपकी शुगर लेवल बढ़ सकता है। तो अगर आपको diabetes है तो आप 100 से 150 ग्राम तक बिल्कुल खा सकते हैं। 100-150 ग्राम खाएंगे तो आपको 12 से लेके 18 ग्राम कार्बोहाइड्रेट मिलेगा, लेकिन इसके साथ प्रोटीन और फैट मिला के खाइए। प्रोटीन में आप ले सकते हैं अंडा ले सकते हैं, बादाम ले सकते हैं, काजू ले सकते हैं, अखरोट ले सकते हैं, उससे आपको हेल्दी फैट मिल जाएगा, या फिर पनीर ले सकते हैं। तो इस तरह से कुछ ना कुछ कंबाइन करके आपको खाना है प्रोटीन और फैट के साथ, तो आपकी शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा। मैंने सिर्फ एक्सपेरिमेंट करके आपको दिखाया है, क्योंकि मैं एक नॉर्मल इंसान हूँ, मुझे diabetes नहीं है। मैंने 6 साल पहले ही diabetes रिवर्स कर लिया है और मैं कोई दवाई भी नहीं खाता हूँ। तो अगर आप भी अपना diabetes रिवर्स करना चाहते हैं तो diaafit डाइट को फॉलो करिए, या फिर आप हमारा कोचिंग प्रोग्राम भी ले सकते हैं। नीचे जो नंबर आपको दिख रहा है, इस नंबर पर संपर्क करके आप हमारा कोचिंग प्रोग्राम के बारे में पता कर सकते हैं, या फिर आप diaafit ऐप को डाउनलोड करिए। diaafit ऐप आपको Google Play Store में मिलेगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा। diaafit ऐप को डाउनलोड करिए और diabetes DARBAR में जुड़िए। Diabetes DARBAR हर मंगलवार को रात को 9 बजे लगता है diaafit ऐप पे। एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे कि मैंने बताया कि बहुत सारे लोग अभी यहाँ तक वीडियो छोड़ के चले गए होंगे, क्योंकि उनको सिर्फ मेरा फास्टिंग और पीपी ब्लड शुगर लेवल वो देखने के लिए आते हैं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट वो मिस कर गए होंगे जो लोग भी छोड़ के चले गए हैं। और जो लोग अभी भी देख रहे हैं उनके लिए मैं आपको बताता हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट, ध्यान से सुनिएगा। जब भी आप अनानास खाएंगे तो अनानास का एक कोर पार्ट होता है जो अंदर वाला पार्ट होता है, और जो बाहर होता है उसको पल्प बोलते हैं। तो कोर में ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट होता है पल्प के मुकाबले। तो अगर आप अनानास खाना चाहते हैं तो ये जो अंदर का जो कोर है जिसमें कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा होता है उसको आप निकाल के फेंक दीजिए या किसी और को दे दीजिए जिसको diabetes नहीं है। और diabetes वाले बाहर बाहर जो पल्प है उसमें कार्बोहाइड्रेट कंटेंट काफ़ी कम रहता है। तो अगर आप बाहर बाहर का खाएंगे तो आप 200-250 ग्राम तक भी अनानास खा सकते हैं और आपकी शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा, लेकिन फिर भी आपको उसके साथ भी प्रोटीन और फैट थोड़ा बहुत रखना ज़रूरी है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और मुझे मालूम है कि बहुत सारे लोग ये पॉइंट मिस कर जाएंगे क्योंकि वो सिर्फ शुगर लेवल देखने आते हैं। मेरी जो भी वीडियोस है वो सिर्फ शुगर लेवल के लिए मत देखिए, मेरी शुगर लेवल से आपको कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि मैंने अपनी diabetes ऑलरेडी रिवर्स कर लिया है। जो इन्फॉर्मेशन मैं वीडियो के दौरान देता हूँ पहले बाद में, वो इन्फॉर्मेशन आपके काम का है। और diaafit डाइट को फॉलो करेंगे तो फिर आप अपना diabetes रिवर्स कर सकते हैं। वीडियो को यहाँ तक देख लिया, अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट से एक लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है वो अनानास खाना चाहते हैं लेकिन डर के मारे नहीं खाते। लेकिन अगर आपको diabetes है तो आप भी अनानास खा सकते हैं, 100 से 150 ग्राम बिल्कुल खाइए, कोर वाला पार्ट निकाल दीजिए, सिर्फ पल्प पल्प खाइए और प्रोटीन और फैट के साथ मिला के खाइए, आपका शुगर लेवल भी नहीं बढ़ेगा। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपने कुछ ना कुछ अच्छा सीखा होगा। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।